Hello guys, स्वागत है आपका। सो गाइस, बेशक MCU में काफ़ी सारे superheroes हैं जो अपने डिफरेंट क्वालिटीज़, स्टाइल या पावर्स जैसे फैक्टर्स के कारण अपनी डिफरेंट fan बेस रखते हैं। मगर गाइस, MCU का Thor एक ऐसा superhero है जो ऑलमोस्ट हर एक superhero fan का काफ़ी favourite कैरेक्टर है और इसीलिए आज मैं उन्हीं बातों को यहाँ रखूँगा जिस कारण मुझे लगता है कि क्यों MCU के Thor को superhero फैंस के द्वारा फिलहाल काफ़ी पसंद किया जाता है। सो गाइस, चलिए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। वेल गाइस, superheroes को कोई बेसिकली हेट करता ही नहीं, क्योंकि ये सुपर पावरफुल होते हैं, ये अच्छे होते हैं, ये नेवर गिव अप वाली क्वालिटीज़ रखते हैं, या फिर काफ़ी स्मार्ट या अच्छे फाइटर्स होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ लोगों की मदद करते हैं अपने इन एबिलिटीज़ के साथ। और अगर आप MCU के Thor को देखें तो वो Thor 1 में थोड़ा घमंडी था, लेकिन अर्थ में बैनिश होने के बाद उसमें इंसानियत आ गई। साथ ही वो सुपर पावरफुल, एक अच्छा फाइटर अपने तगड़े वेपन्स के साथ और नेवर गिव अप वाली क्वालिटीज़ तो रखता ही है, जिस कारण फैंस को Thor पसंद है। लेकिन अगर ध्यान से देखा जाए तो Thor सभी का fan favourite ज़्यादातर तब हुआ जब Thor ने हल्क को साकार में अपनी थोड़ी बहुत रियल पावर्स दिखाई, जिससे कि फैंस काफ़ी एक्साइट हुए, क्योंकि एवेंजर्स 1 वाली इस फाइट में Thor हल्क को शांत करना चाहता था और थोड़ी लड़ाई के बाद ही हल्क अर्थ पहुंच गया। मगर यहाँ साकार में एकदम से 1-on-1 fight ही हो गया था Thor और हल्क के बीच, जहाँ Thor ने दो ज़ोरदार पंच लगा दिए हल्क को, उससे Thor फैंस कुछ बूस्ट हुए। साथ ही आप ये भी कह सकते हैं कि Thor Ragnarok ने Thor के कैरेक्टर को बिल्कुल नेक्स्ट लेवल पर पहुँचा दिया, क्योंकि यहाँ अब Thor हैप्पी फेस में रहने लगा है, प्लस उसके बाल काट दिए गए, जिसने कॉमिक बुक फैंस के बेशक दिल तोड़ दिए हो, मगर इससे Thor मूवीज़ में हैंडसम दिखने लगा। वहीं जहां बिना म्योलनिर के Thor को फाइट करते हुए आपने काफ़ी कम ही देखा होगा, मगर रैग्नारोक वाला Thor बिना म्योलनिर के ही अपनी बैटल स्किल्स के साथ फाइट करता है और वह बिना म्योलनिर के भी अपनी लाइटनिंग और अपनी पावर्स को पहचान पाया, जिसने फैंस को काफ़ी अट्रैक्ट किया, जिस कारण Thor से काफ़ी फैंस कनेक्ट कर पाए और उसके फैंस बन गए। साथ ही Thor को लोग इसलिए भी पसंद करते हैं क्योंकि वो एक एसगार्डियन गॉड है जो काफ़ी सारे पावर्स के साथ god like super human strength hold करता है, जो ऑलमोस्ट कुछ भी कर सकता है सिवाय किसी को जिंदा करने के, क्योंकि अभी तक Thor के पास Thor फोर्स या ओडिन फोर्स नहीं आई है, या आई भी है तो वो अनलॉक नहीं हुई। साथ ही ज़्यादातर लोग superhero मूवीज़ इसलिए भी पसंद करते हैं क्योंकि उन्हें भरपूर एक्शन चाहिए, जहां वो superheroes को सुपर विलन्स की बैंड बजाते हुए देखना चाहते हैं। और जब इन्फिनिटी वार में थानोस आया तब वो हर किसी की एकदम से कह कर लेता है, यहाँ तक कि शुरुआत में Thor और हल्क तक की भी। लेकिन उसी सेम मूवी में जब nidaveller में स्टॉर्म ब्रेकर को फॉर्म करके Thor उसे वकांडा लेकर आया इस सुपर्ब एंट्री के साथ, तो उसकी fan बेस एकदम से आसमान छू गई, क्योंकि सुपर फैंस हमेशा से ही Thor को एक ऐसे ही पावरफुल वेपन्स के साथ देखना चाहते थे जो इन्फिनिटी स्टोन्स के टक्कर का हो। वेल, वैसे तो ये मूवीज़ है जहाँ कैरेक्टर को इवॉल्व करने में उतना ध्यान नहीं दिया जाता, मगर Thor 1 से लेकर एंड गेम तक आप अगर देखें तो Thor को काफ़ी ज़्यादा इवॉल्व किया गया है। जितना मार्वल के राइटर्स कर सके जहां Thor को Thor 1 में एकदम से ही पावरफुल नहीं दिखा दिया गया, बल्कि उसे धीरे धीरे एक अच्छा इंसान बनाया, फिर म्योलनिर के लिए वर्दी किया गया जो सेल्फलेस, हम्बल और पीस मेकर और एक किंग मटेरियल था। यहाँ तक कि Thor एसगार्ड से होते हुए भी एवेंजर्स में शामिल होने के बाद कैप्टन के ऑर्डर्स लेता है इस चितौरी बैटल में, जिसे Thor की टीम वर्क भी दिखाई देती है। वैसे ही एज ऑफ अल्ट्रॉन में उसका एवेंजर्स के साथ मिलकर एक बार और अल्ट्रॉन जैसे विलन को हराना या आयरन मैन के साथ एक टीम वर्क पर इस उड़ते शहर को उड़ाना, साथ ही रैग्नारोक में जब ओडिन के बताने पर Thor अपनी इस लाइटनिंग के साथ एंट्री करता है, इसने भी Thor fan बेस को काफ़ी ऊपर खींचा। वेल ओवरऑल कहूँ तो MCU के Thor के पास वो सब कुछ है जो एक fan को उसका favourite बनाता है, जैसे स्टॉर्म ब्रेकर जैसा एक पावरफुल वेपन जिसने इन्फिनिटी गॉन्टलेट के पावर बीम को ओवरपावर कर दिया और थैनोस को मारने वाला वेपन था वो। वहीं Thor काफ़ी स्ट्रॉन्ग और ड्यूरेबल है, जिसने nidaveller के इन रिंग्स को होल्ड किया, साथ ही न्यूट्रॉन स्टार के हीट को सर्वाइव किया, जो बहुत ढांसू लगा फैंस को। प्लस Thor की सुपर एंट्रीज जिसने भी सुपर फैंस को समय समय पर थ्रिल किया। वैसे ही अभी Thor थोड़ा बहुत जोक भी मारने लगा है बजाय पहले के जो सिर्फ सीरियस मोड में रहता था, जिसने भी हम फैंस को काफ़ी ऑसम मोमेंट्स दिया। साथ ही गाइस क्रिस हेम्सवर्थ ने भी Thor के रोल को fan favourite बनाने में काफ़ी हेल्प किया, क्योंकि क्रिस की हाइट, उसकी एक्टिंग एज Thor और अपनी बॉडी को कॉमिक्स के Thor की ही तरह फॉर्म करने जैसे बातों ने भी हम फैंस को काफ़ी अट्रैक्ट किया। वेल हर एक MCU movie के बाद जिसमें भी Thor दिखा है उसकी पावर लेवल्स बढ़ती ही जा रही है और इसलिए भी Thor के आने वाले मूवीज़ के लिए भी फैंस काफ़ी एक्साइटेड है। और इन्हीं कुछ छोटे बड़े बातों के लिए भी मुझे लगता है कि MCU के Thor को फैंस काफ़ी पसंद किया करते हैं। सो गाइस ये थी Thor के ऊपर एक वीडियो कि क्यों MCU के Thor को फैंस इतना पसंद करते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ ही कमेंट करके बताएं क्या Thor आपका भी favourite है और है तो किस बात के लिए आप Thor को सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं। और ऐसे ही ऑसम और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। साथ ही मेरे नई कॉमिक्स के चैनल captain Hemant 360 को भी सब्सक्राइब करें, जिसकी link डिस्क्रिप्शन में है। तो गाइस मिलते हैं बहुत जल्द अगली वीडियो में। This is your captain signing off. Take care. Bye bye.